हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Amroha classes में। प्यारे बच्चों, मैथ्स में आज हम अपना न्यू चैप्टर शुरू करने के लिए जा रहे हैं जिसका नाम है time and work, जिसे हिंदी में कहते हैं समय और कार्य। काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है। प्यारे बच्चों, आप देखेंगे हर एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। प्यारे बच्चों, मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि हर उस बच्चे को मैथ्स सिखा पाऊँ जिसको मैथ्स से बहुत ज़्यादा डर लगता है। तो आपकी भी जिम्मेदारी बनती है ये वीडियो हर उस बच्चे तक पहुंचाना जिसको मैथ से डर लगता है, जिसका मैथ बहुत ज़्यादा कमज़ोर है, ठीक है। क्योंकि कुछ बच्चे होते हैं जिनका मैथ कमज़ोर होता है, उनका सिलेक्शन मैथ की वजह से ही नहीं हो पाता। तो मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि हर बच्चे को मैथ्स सिखा पाऊँ, ठीक है। अगर आपका कोई भी एग्जाम हो, चाहे आपका यूपी पुलिस एग्जाम हो, Delhi police, SSC GD, railway, other कोई भी एग्जाम जिसमें मैथ्स पूछा जाता है, ठीक है, अगर उसमें time and work चैप्टर है तो मतलब ये क्लास सभी के लिए है। क्योंकि कुछ बच्चे कमेंट करते रहते हैं कि सर क्या ये यूपी पुलिस के लिए क्लास है, ssc gd के लिए है, तो प्यारे बच्चों सभी के लिए क्लास है ये, ठीक है। तो चलते हैं, क्लास शुरू कर लेते हैं। क्वेश्चन करने से पहले मैं आपको इसका बेसिक बता देता हूँ, क्योंकि कुछ बच्चे जो पहली बार मैथ्स पढ़ रहे होंगे उनको पता नहीं होता कि क्वेश्चन को सोल्व किस तरीके से करना है, ठीक है। कुछ बच्चे ऐसे होंगे जो अभी ट्वेल्थ करके आए होंगे, और या कुछ बच्चे ऐसे होंगे जिनका मैथ्स बहुत ज़्यादा कमज़ोर होगा, ठीक है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कार्य क्षमता। कार्य क्षमता क्या होती है, ठीक, कार्य क्षमता क्या होती है प्यारे बच्चों? कार्य क्षमता जो होती है वो एक दिन का काम होती है, ठीक है। एक दिन का काम, किसका? एक दिन का काम, एक दिन का काम। आपको बिल्कुल कंफ्यूज नहीं करूंगा, बहुत आसानी से आपको बताने वाला हूं। एक दिन का काम जो होता है उसको क्या बोलते हैं? कार्य क्षमता बोलते हैं। अगर बात दिन में चल रही होगी तो एक दिन के काम को क्या बोलेंगे? कार्य क्षमता। अगर बात घंटे में चलेगी तो एक घंटे के काम को क्या बोलेंगे? कार्य क्षमता बोलेंगे। कैसे, अब आप ये समझिए। आप अपने आप को मानो, ठीक है, आप क्या करते हैं, तीन दिन में, आप तीन दिन में पंद्रह रोटी खाते हो, ठीक है। कितनी? पंद्रह रोटी खाते हो। तीन दिन में कितनी रोटी खाते हो आप? पंद्रह रोटी खाते हो। मैं आपसे पूछूं आपकी कार्य क्षमता क्या है, आपकी कार्य क्षमता क्या है, तो आप कहोगे सर आपने बताया है एक दिन का काम जो होता है उसको कार्य क्षमता बोलते हैं। तो मैं एक दिन में कितनी रोटी खाता हूँ बताओगे मुझको? एक दिन में कितनी रोटी खाता हूँ? आप कहोगे सर इससे इसको काट दो, तीन पंजे पंद्रह, पाँच रोटी। तो मेरी कार्य क्षमता क्या हो गई? पाँच हो गई। क्या हो गई मेरी कार्य क्षमता? मतलब एक दिन की कितना हो गया एक दिन का काम? पाँच रोटी। तो एक दिन के काम को क्या बोलते हैं? कार्य क्षमता बोलते हैं। क्लियर? आपको सर बिल्कुल क्लियर है। अब ऐसा होता है कभी-कभी हम कहीं मजदूरी करने के लिए जाते हैं या कोई काम करते हैं तो हमसे क्या बोलता है कोई, हमसे कहता है कि भाई तू ऐसा कर, पाँच दिन पाँच दिन में बीस ईंटें ये उठा दे, तो वो क्या करता है, पाँच दिन में बीस ईंटें उठा देता है। वो कहता है कि पांच ईंटें यहाँ से उठाकर वहाँ रख दे, ठीक है। तो पाँच दिन में वो बीस ईंटें उठा देता है। मैं कहता हूँ उसकी कार्य क्षमता क्या होगी, ठीक है। कोई भी हो सकता है, मोहित हो सकता है, कोई भी नाम आप रख सकते हैं। तो वो क्या करता है, पाँच दिन में कितनी ईंटें उठाता है, बीस ईंटें उठाता है। तो मैं उसकी कार्य क्षमता आपसे पूछूं तो आप कहेंगे सर एक दिन के काम को कार्य क्षमता बोलते हैं, तो एक दिन में कितनी ईंटें उठाई होंगी उसने? आप कहोगे एक दिन में सर पाँच चौक बीस, चार ईंट, एक दिन में चार ईंट। तो क्या आ गया, एक दिन का काम। एक दिन के काम को क्या बोलेंगे, कार्य क्षमता बोलेंगे। तो इसकी कितनी है कार्य क्षमता, चार है। क्लियर? आप कहोगे सर बिल्कुल क्लियर है, कोई भी दिक्कत नहीं है। अब मैं आपसे कहता हूं, आप क्या करते हैं, आपका नाम मान लो रोहित है, कोई भी आपका नाम है, आप क्या करते हैं, पाँच दिन में किसी बुक के, किसी किताब के पाँच दिन में पचास पेज, पचास पेज पढ़ते हैं। कोई भी बुक हो सकती है, जैसे आप तैयारी कर रहे हैं, कोई जीके की बुक हो सकती है। तो मैं आपसे कहता हूँ आप पाँच दिन में पचास पेज पढ़ते हैं, ठीक है। तो आपकी कार्य क्षमता क्या हुई? तो आप कहोगे सर कार्य क्षमता होती है एक दिन का काम। तो एक दिन का काम मैं निकाल दूंगा, एक दिन में मैं कितने पेज पढ़ता हूँ, एक दिन में कितने पढ़ता हूँ? आप कहोगे सर पाँच ढाई पचास, दस पेज। तो मेरी कार्य क्षमता कितनी आ गई, दस आ गई। मेरी कार्य क्षमता कितनी आ गई, दस आ गई। अब कोई भी बच्चे ये नहीं कहेगा कार्य क्षमता अगर मैं पूछूंगा तो मना मत कर देना कोई भी, ठीक है। एक दिन के काम को क्या बोलते हैं, कार्य क्षमता बोलते हैं, ठीक है। अब घंटे में कैसे होती है ये, अब घंटे में सुन लीजिए। मान लो क्वेश्चन में घंटे भी आएगा, कोई व्यक्ति पाँच घंटे में, पाँच घंटे में कितने बीस पेज पढ़ता है, किसी बुक के बीस पेज पढ़ता है। कोई व्यक्ति पाँच घंटे में किसी किताब के बीस पेज पढ़ता है तो उसकी कार्यक्षमता क्या होगी। अब बात घंटे में चल रही है तो एक घंटे के काम को कार्यक्षमता बोलेंगे। अब यहाँ एक घंटे का काम आप निकाल सकते हैं, आपको सर बिल्कुल निकाल सकते हैं। बताओ, पाँच चौक बीस, चार पेज, कितना, चार पेज, उसकी कार्यक्षमता कितनी आ गई, चार आ गई। क्लियर, बहुत अच्छे से आप समझ गए होंगे। अब बात कर लेते हैं, क्योंकि जब हम क्वेश्चन कर रहे होंगे तो वहां पे हमें एलसीएम और एचसीएफ की जरूरत पड़ेगी, लेसे और मैसे की जरूरत पड़ेगी। क्या आप बच्चों को आता है? अब मैं मान के चलता हूँ पांचवीं क्लास में बच्चा सीख लेता है, ठीक है, पर कुछ बिल्कुल ही कमज़ोर होते हैं तो उनके लिए चलो मैं बता ही देता हूँ, कभी बाद में आपको क्वेश्चन करते हुए परेशानी हो। मैं बिल्कुल नहीं चाहता किसी बच्चे को कहीं परेशानी आए। तो बात कर लेते हैं, पाँच मिनट और आपके लगेंगे, कोशिश करूंगा कि आप एलसीएम एचसीएफ अच्छे से सीख जाएं, ठीक है।
सबसे पहले मैं आपके आपसे कहता हूं, आप मुझे बताइए दो और चार का एलसीएम, दो और चार का एलसीएम, क्योंकि इसमें एलसीएम की ही जरूरत पड़ने वाली है, एलसीएम की जरूरत पड़ेगी इसमें पूरे चैप्टर में, ठीक है। तो एलसीएम आपको आना चाहिए। दो और चार का एलसीएम अगर मैं आपसे पूछूं तो आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको जो बड़ा नंबर है उसको देखना है। कौन सा बड़ा नंबर है, फोर। तो जो हमारा एलसीएम होगा या तो फोर होगा या फोर से बड़ा होगा, मतलब फोर का कोई गुणज होगा, ठीक है। या तो फोर होगा एलसीएम या फोर से बड़ा, मतलब फोर का गुणज होगा। अब कैसे, अब हमको देखना है क्या फोर एलसीएम है, तो अगर ये टू से भी डिवाइड हो जाए और फोर से भी, तो हमारा फोर क्या हो जाएगा, एलसीएम हो जाएगा। तो ये दोनों से डिवाइड है, आपको सर बिल्कुल डिवाइड है, कोई दिक्कत किसी बच्चे को नहीं है। अब मैं कहता हूँ थ्री और सिक्स का एलसीएम बताओ, तो आप कहोगे सर एलसीएम जो होगा वो, ये तो क्लियर ध्यान रखना, सिक्स से छोटा तो होगा नहीं, ठीक है। जो बड़ा वाला नंबर है एलसीएम जो होगा, या तो वो ये बड़ा वाला नंबर होगा या इसका कोई गुणज होगा, जैसे छः करना छः, छः दूनी बारह, छः तीन अठारह, छः चौक चौबीस, या तो वो एलसीएम होगा, ठीक है। अब पहले इसको चेक कर लेते हैं, ये सिक्स क्या इस थ्री से भी डिवाइड है, आपको सर इस थ्री से भी डिवाइड हो जाएगा। जब इस थ्री से भी डिवाइड हो जाएगा तो हमारा एलसीएम कितना हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा। क्लियर। अब कहता हूं मैं फोर और एट का एलसीएम बताओ। आप कहोगे सर सबसे पहले या तो ये नंबर होगा एट एलसीएम, या तो एट होगा, फोर और एट का एलसीएम जो होगा या तो एट होगा या एट का कोई गुणज होगा, जैसे आठ दूनी सोलह, आठ ते चौबीस, ठीक है। अब चेक कर लेते हैं क्या ये एट इस वाले फोर से डिवाइड है। अगर इस फोर से डिवाइड है तो मैं कह दूंगा हाँ ये एट हमारा एलसीएम हो जाएगा। तो मैंने देखा हाँ फोर से डिवाइड है, तो हमारा एलसीएम कितना हो गया, फोर और एट का एट हो गया, ठीक है। एक और समझिए, फाइव, फाइव और टेन दो नंबर हैं। मैं आपसे कहता हूं फाइव और टेन का एलसीएम क्या होगा, आप कहेंगे सर या तो टेन होगा या तो टेन होगा या टेन का कोई गुणज होगा, मतलब टेन से बड़े वाले नंबर से छोटा एलसीएम तो होना नहीं है। क्लियर है। तो टेन मैं देखता हूं कि टेन, ये टेन क्या इस फाइव से भी डिवाइड है, इस नंबर से भी डिवाइड है, आपको सर डिवाइड है, तो हमारा एलसीएम कितना हो जाएगा, टेन हो जाएगा। क्लियर, आपको सर बिल्कुल क्लियर है। अब एक बात और समझ लीजिए, अब मैं क्या ले लेता हूं यहाँ पे, अब मैं यहाँ ले लेता हूं दस और बीस।
दस और बीस का एलसीएम मुझे बता दो। आप कहोगे सर एलसीएम या तो बीस होगा, बीस कब होगा? जब ये इससे भी डिवाइड हो रहा होगा, ठीक है, इससे डिवाइड है क्या ये दस से बीस? आपको सर बिल्कुल, तो हमारा एलसीएम कितना हो जाएगा? बीस हो जाएगा। क्लियर? आपको सर बिल्कुल क्लियर है। अब यहाँ पे समझिए आप कितना, मैं बीस ले लेता हूं और तीस ले लेता हूं, ठीक है, बीस और तीस का एलसीएम मुझे बता दो। आप कहोगे सर या तो तीस होगा या तीस का कोई गुणज होगा, जैसे तीस दूनी साठ, ठीक है। तो पहले देखता हूं तीस क्या है, तो मैं क्या देखूंगा, इससे डिवाइड करके देखूंगा क्या बीस से डिवाइड हो रहा है तीस? आप कहोगे सर नहीं, तो एलसीएम मेरे यहाँ पे तीस नहीं होगा। क्लियर? बीस और तीस का एलसीएम बताना है, तो तीस तो है नहीं क्योंकि ये बीस से डिवाइड नहीं है, ठीक। अब क्या देखूंगा, इसका गुणज कौन सा होगा, इससे अगला वाला जो जैसे तीस ही करना, तीस, तीस दूनी साठ, क्या साठ इन दोनों नंबर से डिवाइड है? क्या इन दोनों नंबर से डिवाइड है? आपको सर बीस से भी डिवाइड है और तीस से भी डिवाइड है, तो बीस और तीस का एलसीएम जो हो जाएगा कितना हो जाएगा? साठ हो जाएगा। किसी बच्चे को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। जैसे मैं कहता हूं दो और तीन का एलसीएम बताओ, दो और तीन का, आप कहोगे सर मैंने देखा तीन इससे तो डिवाइड है नहीं, ठीक है, क्योंकि एलसीएम जो होगा इससे बड़ा होगा, इसका गुणज होगा कोई या तीन होगा। तो मैंने देखा तो दो से डिवाइड है तीन, आपको सर नहीं, तो तीन का गुणज कौन सा होगा? सिक्स होगा, तीन दूनी छः, या तो एलसीएम छः होगा। तो फिर छः मैंने देखा इससे डिवाइड है दो से, हाँ है, तीन से डिवाइड है, हाँ बिल्कुल है, तो एलसीएम हमारा कितना हो जाएगा? सिक्स हो जाएगा। उम्मीद है हर बच्चे को समझ में आ गया होगा। अरे बच्चों अगर अब भी समझ में नहीं आया तो एक बार कमेंट जरूर कर देना, ठीक है। कोशिश करूंगा नेक्स्ट वीडियो जो इसकी लेकर आऊँगा उसमें और अच्छे से समझा पाऊँ, क्योंकि आप देख सकते हैं इतना ही मेरे पास स्क्रीन होती है, इस पर ही मुझको सबको समझाना होता है। आपसे इतनी बार कह चुका हूँ बट आप लोग मेरा साथ बिल्कुल नहीं देते हैं, ठीक है। आप लोग वीडियो देखते हैं और चले आते हैं, वीडियो को लाइक भी नहीं करते। हो सकता है मैं ये सोचता हूँ, हो सकता है इन बच्चों को वीडियो समझ में नहीं आई होगी, मतलब समझ में नहीं आया इसलिए लाइक नहीं किया है, ठीक है। तो अगर आपको समझ में नहीं आता तो लाइक मत करो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। बट अगर समझ में आता तो लाइक जरूर किया करो। आगे चलते हैं, अब क्वेश्चन शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन देखेंगे, स्क्रीन इतनी बड़ी नहीं है, कोशिश करूंगा समझा पाऊँ, ठीक है। अगर आप लोग अच्छा सपोर्ट करेंगे तो हो सकता है हम आगे चल के डिजिटल बोर्ड ले लें और बहुत अच्छे से मैं आपको फ्री पढ़ा पाऊँ, ठीक है। सबसे पहला क्वेश्चन क्या कहता है, ए किसी काम को 20 दिन में कर सकता है और बी उसी काम को 30 दिन में कर सकता है, तो ए और बी मिलकर उस काम को कितने दिनों में कर सकते हैं। पहली क्लास बिल्कुल बेसिक होगी, बच्चों का बेसिक क्लियर होना जरूरी है, ठीक है। तो बहुत आसान क्वेश्चन है, जब भी आपको ऐसा क्वेश्चन मिलेगा तो आप क्या करेंगे, बहुत अच्छे से बताता हूँ। ए किसी काम को 20 दिन में ऐसे लिख लेंगे और बी उसी काम को 30 दिन में, ठीक है, क्लियर, ऐसे लिख लेंगे। ए किसी काम को 20 दिन में और बी उसी काम को 30 दिन में कर सकता है। ए और बी मिलकर उस काम को कितने दिनों में कर सकते हैं। प्यारे बच्चों क्या करना है अब, आप क्या करना है, आप कहेंगे सर आगे करना होता है इनका एलसीएम। एलसीएम लेके क्या आएगा वो, वो आएगा टोटल काम, टोटल काम कितना है, ठीक है। 20 और 30 का एलसीएम कितना हो जाएगा, 20 और 30 का एलसीएम आप कहेंगे सर 60 हो जाएगा। कितना हो जाएगा, 60 हो जाएगा। किसी बच्चे को कोई दिक्कत तो नहीं है, किसी बच्चे को यहाँ तक कोई दिक्कत, अभी कुछ भी नहीं किया है। ए किसी काम को 20 दिन में कर सकता है और बी उसी काम को 30 दिन में, इतना लिखा था और क्या करा है मैंने, इनका एलसीएम लिया है। तो ये 60 जो है ये क्या है हमारा टोटल काम, क्लियर। अब क्या करेंगे, इस तरीके लाइन खींचना चाहो मेरे तरीके से कर सकते हो, अगर मेरे तरीके सीखना चाहते हो तो ठीक, इस तरीके से करेंगे। अब मुझे क्या निकालना होता है, कार्य क्षमता निकालनी होती है इनकी। क्या निकालनी होती है, कार्य क्षमता निकालनी होती है। तो मुझे बताओ टोटल काम कितना है, 60 है, ठीक है। टोटल काम कितना है, 60 है। एक कितने दिन में कर सकता है 60 काम को, 20 दिन में। तो उसकी कार्य क्षमता कितनी होगी, अभी बताया बिल्कुल, 60 काम है टोटल, एक कितने दिन में कर सकता है, 20 दिन में। तो कार्य क्षमता कितनी होगी आपको सर, 20 से 60 को डिवाइड करेंगे तो 20 तिया 60, क्लियर। और बी की कार्य क्षमता कितनी आएगी, 30 दूनी 60, ठीक है। कार्य क्षमता ए की कितनी है, 3 है, और बी की कितनी है, 2 है, क्लियर। अब मुझे बताना है ए और बी मिलकर, ए और बी मिलकर कुल काम को, ठीक है, ए और बी मिलकर उस काम को कितने इनमें कर सकते हैं। तो कुल काम कितना, 60। अब ए और बी को मिलकर करना है तो 3 और 2 5, 3 और 2 5, इनकी कार्य क्षमता कितनी होगी, दोनों को मिलकर करना है तो 5, 5 से इसको डिवाइड लगा देंगे, 5 से डिवाइड करेंगे कितना आ जाएगा, 12, कितना आ जाएगा, 12। ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। किसी बच्चे को यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। नहीं समझ में आया अगला क्वेश्चन आएगा, अगला नहीं आएगा उससे अगला आएगा। पेशेंस रखिए और समझने की कोशिश करिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, ए कोई काम छः दिन में कर सकता है, बी वही काम बारह दिन में कर सकता है, दोनों मिलकर वही काम करने में कितना समय लेंगे। कुछ भी नहीं है, एकदम सीधा सा क्वेश्चन है। ए छः दिन में, बी बारह दिन में। ठीक है, सबसे पहले ये लिख लिया। अब क्या लिखते हैं, अब क्या टोटल काम निकालता हूं मैं। टोटल काम निकलता है इन दोनों का एलसीएम लेके। छः और बारह का एलसीएम कितना हो जाएगा आपको सर बारह हो जाएगा, इसमें कोई बताने की बात नहीं है। कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा। ठीक, बारह हो गया, क्लियर। ये बारह क्या है, टोटल काम। आगे बहुत जरूरत पड़ेगी इन सब की, अभी याद करते चलना। ठीक है, अब मैं क्या निकालूंगा, याद होना चाहिए, पता होना चाहिए, इतनी प्रैक्टिस करना जो ये बहुत अच्छे से प्रैक्टिस हो जाए। ठीक है, अब मैं एक ही कार्य क्षमता आपसे पूछूं तो आप कहोगे सर बारह काम हैं, उसे ए छः दिन में कर सकता है, तो उसकी कार्य क्षमता होगी एक दिन में वो कितना काम करता होगा, दो काम। ठीक है, मतलब छः से डिवाइड कर दिया बारह को। अब मैं बी की कार्य क्षमता पूछूं तो आप कहोगे सर एक होगी। ठीक है, टोटल काम बारह है और बी बारह दिन लेता है तो वो एक दिन में एक काम करता होगा। क्लियर, ये क्या आ गई उसकी कार्य क्षमता। अब क्या होता है, दोनों मिलकर वही काम करने में कितना समय लेंगे, दोनों मिलकर मतलब ए और बी, ए और बी मिलकर करने में कितना समय लेंगे, टोटल काम कितना बारह, और ए और बी को मिलकर करना है तो दो और एक कितनी, तीन हो गई। इनकी कार्य क्षमता कितनी हो गई, तीन। तो कार्य क्षमता डिवाइड करेंगे, तीन से डिवाइड करेंगे, तीन चौक बारह, चार दिन। ठीक, ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। किसी बच्चे को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, ये भी बिल्कुल सेम उसी की तरह है। क्या बोला गया है इसमें, ए काम को चार दिन में पूरा कर लेता है, बी उसे छः दिन में पूरा करता है। यदि दोनों मिलकर काम करें तो उस काम को पूरा करने में लगने वाले दिनों की संख्या है। कुछ भी नहीं है, ए चार दिन में, बी छः दिन में। अब क्या करेंगे, टोटल काम निकालेंगे। टोटल काम कैसे निकलेगा, इन दोनों का एलसीएम लेके। एलसीएम कितना आ जाएगा, बारह, चार तिया बारह और छः दूनी बारह। ये क्या निकाली मैंने की कार्य क्षमता, बता चुका हूं पहले, ये बार बार बताने की जरूरत नहीं है। तो मुझे क्या बताना है, ए और बी मिलकर, तो ए और बी मिलकर कितना काम करना, बारह। ठीक है, कितनी कार्य क्षमता दोनों की, जब दोनों मिलकर कर रहे हैं तो तीन और दो पाँच, पाँच से इसको डिवाइड लगाएंगे, कितनी बार, पाँच दूनी दस, बचा कितना दो।
कौन सा आंसर हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। किसी बच्चे को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। ए अकेला एक कार्य बीस दिन में कर सकता है और बी अकेला तीस दिन में। यदि वे दोनों मिलकर एक साथ काम शुरू करें तो आधा कार्य कितने दिनों में पूरा हो जाएगा? थोड़ा सा, बस थोड़ा सी घुमाया इसने, क्या बोला यहाँ पे? तो आधा कार्य कितने दिनों में पूरा हो जाएगा? भाई कुछ भी नहीं, आसान है एकदम। ए बीस दिन में और बी तीस दिन में। क्या करेंगे अब? टोटल काम निकालेंगे कितना है आपको सर, इन दोनों का एलसीएम लेंगे तो टोटल काम आ जाएगा। इन दोनों का एलसीएम कितना मिलेगा? साठ। तो टोटल काम कितना आ गया? साठ आ गया। अब मैं एक दिन का काम निकालूंगा तो एक दिन का काम ए का कितना आ जाएगा आपको सर? बीस या साठ और तीस दूनी साठ। क्लियर? किसी बच्चे को कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पे, किसी को भी कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अब इसने बोला है यदि वो दोनों एक साथ काम शुरू करें तो आधा कार्य कितने दिनों में पूरा हो जाएगा। ए और बी दोनों से कराना है, कितना कार्य है? आधा कार्य है। टोटल काम कितना है आपको सर? साठ। आधा काम कितना हो जाएगा? तीस। किस किस से कराना है? ए और बी से कराना है, तो तीन और दो पाँच, पाँच से मैं इसको डिवाइड करूंगा, पाँच छंग तीस, छः दिन। ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। किसी बच्चे को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। इस टाइप का क्वेश्चन तब भी आपको मिले तो पहले इसे ठीक प्रकार से लिख लिया करो, ठीक है। ठीक प्रकार से कैसे लिखेंगे? जैसे इसने बोला ए कार्य के एक बटे चार भाग को दस दिन में कर सकता है, बी कार्य के एक बटे तीन भाग को बीस दिन में कर सकता है, ए और बी मिलकर उस कार्य को कितने दिनों में कर सकते हैं। कुछ भी नहीं है क्वेश्चन में, बट बच्चे यहाँ देख के कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर एक बटे चार भाग का क्या मतलब है। तो प्यारे बच्चों ए क्या है, एक बटे चार भाग को कितने दिन में? दस दिन में, ठीक है। तो ये पूरे भाग को निकालेंगे, ये पूरे भाग को कितने दिन में करेगा, तो इधर मल्टीप्लाई हो जाएगी, ठीक है, इधर मल्टीप्लाई होगी दस तो कितना हो जाएगा चालीस। तो ए कितने दिन में कर सकता है? चालीस दिन में, क्लियर। और बी क्या बोला इसने, बी कार्य के एक बटे तीन भाग को, बी कार्य के एक बटे तीन भाग को कितने दिन में? बीस दिन में। तो इसकी मल्टीप्लाई इधर होगी बीस तिया साठ, तो बी कितने दिन में कर सकता है? साठ दिन में। वही क्वेश्चन बन गया या नहीं? अब वही क्वेश्चन बन गया या नहीं मुझको इतना बताएंगे आपको। सर बिल्कुल बन गया, तो अब कर दो ना। ए कितने दिन में कर सकता है? अभी बताया था दस चौक चालीस, और बी बीस तिया साठ, ठीक है। एलसीएम कितना मिल गया? 120। बताना तो नहीं है, एलसीएम हर बच्चे को आ गया होगा, ठीक है। अब ए की कार्य क्षमता कितनी आ गई? तीन और बी की दो आ गई, ठीक है। और ए और बी बुझाए ना इसने, ए और बी दोनों मिलकर उस कार्य को कितने दिनों में कर सकते हैं? तो प्यारे बच्चों ए और बी दोनों मिलके कितना कार्य है? 120। जब दोनों मिलके कर रहे हैं तो दोनों की कार्य क्षमता कितनी है? तीन और दो पाँच। तो मैं पाँच से इसको डिवाइड कर रहा हूँ तो पाँच दूनी दस और पाँच चौक बीस, चौबीस दिन। ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। काफी आसान क्वेश्चन है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, इसमें क्या बोला गया, आप थोड़ा समझते हुए चलेंगे, ठीक है, बहुत अच्छे समझते हुए चलना, ठीक। इसने बोला ए और बी मिलकर एक काम को बारह दिन में पूरा कर लेते हैं। अभी तक क्या था, ए किसी ए और बी अलग अलग कर रहे थे। अब इसने बोला है ए और बी मिलकर ए और बी मिलकर एक काम को बारह दिन में पूरा कर लेते हैं। तो भाई आपके मिल जाओ, ए और बी मिलकर क्या करते हैं, ये आपके बारह दिन में पूरा कर लेते हैं। ए और बी एक काम है, उसको क्या कर लेते हैं, बारह दिन में पूरा कर लेते हैं। जबकि बी अकेला उसे बी तीस दिन में पूरा कर सकता है। बी अकेला क्या करता है बेचारा, वो क्या करता है, तीस दिन में पूरा कर सकता है, ठीक है। तो इसने बोला ए अकेला उस काम को कितने दिन में पूरा कर सकता है। तो कुछ भी नहीं है क्वेश्चन में। सबसे पहला काम टोटल काम निकालूंगा मैं, कितना है बारह और तीस का एलसीएम आपको सर साठ आ गया। साठ पहले इसकी कार्यक्षमता फिर इसकी, बारह पंजे साठ और तीस दूनी साठ। प्यारे बच्चों यहाँ तक तो बताओ किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है? आपको सर कोई भी दिक्कत नहीं है, कोई भी दिक्कत नहीं है। आपसे मैं पूछूं ये पाँच क्या है, ये पाँच आप कहोगे सर ये ए और बी दोनों की कार्यक्षमता है, ये दोनों की है अब कार्यक्षमता, ठीक है। ए और बी दोनों मिलकर एक दिन में कितना काम, टोटल काम कितना था, साठ था, ठीक है। इस काम को कितने दिन में कर सकते हैं और भी मिलकर बारह दिन में। तो एक दिन में दोनों मिलकर कितना काम करते होंगे, पांच काम करते होंगे या नहीं। ए और बी की कार्यक्षमता कितनी है, पांच है। जबकि मैं यहां से पूछूं ये दो क्या है, तो आपको सर बी, ये तो बी की कार्यक्षमता है दो, किसकी कार्यक्षमता, बी की कार्यक्षमता है। अगर मैं कह दूं कि बी की कार्यक्षमता दो है तो ए की कितनी रही होगी, क्योंकि दोनों की ए और बी की कार्यक्षमता कितनी है, पाँच है, और बी की यहाँ से मुझे पता चला कि बी की तो दो है, तो ए की कितनी होगी, क्योंकि दोनों की कितनी है पाँच, तो ए की तीन होगी, ए की कार्यक्षमता तीन होगी ना।
आपका उससे बिल्कुल ठीक है। प्यारे बच्चों, जब इतना आपको पता है तो आप क्वेश्चन को क्यों नहीं कर पा रहे हो? ठीक है, अब यहाँ से इसने यही तो पूछा था ए अकेला उस काम को कितने दिनों में पूरा कर सकता है। भाई ए से अकेले से करवाना है आपके, ए से अकेले से करवाना है, कितना काम है? साठ काम है। ए अकेले से करवाना है तो ए अकेले की कार्य क्षमता से ही मैं डिवाइड करूंगा। पहले क्या था क्वेश्चन में, ए और बी दोनों से करवाना होता था तो ए और बी दोनों की कार्य क्षमता से मैं डिवाइड करता था। क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है। तो ए की कार्य क्षमता कितनी है? तीन। तीन से जब मैंने इसको डिवाइड करा तो कितना आ गया? बीस। ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। किसी भी बच्चे को कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, बिल्कुल आसान, बिल्कुल इसी क्वेश्चन की तरह जो अभी किया है। अब के इसमें उसमें ए और बी थे, इसमें नाम दे दिया है राज और राम। भाई राज है एक, राज भाई साहब हैं ये, और एक राम भाई साहब हैं। ठीक है, एक राज है एक राम है। किसी कार्य को दस दिन में पूरा कर सकते हैं। भाई ये दोनों मिलके कर रहे हैं, एक राज एक राम, दोनों मिलकर किसी कार्य को दस दिन में पूरा कर सकते हैं। राज अकेले उस कार्य को बीस दिन में कर सकता। भाई राज बहुत तेज है, राज कह रहा है कि मैं अकेले उसको बीस दिन में कर सकता हूं। तो राज अकेले कितने दिन में कर सकता है? बीस दिन में। किसी बच्चे को यहाँ तक कोई दिक्कत तो नहीं है? अभी तक मुझे बताओ, जो क्वेश्चन में बोला गया था हर क्वेश्चन में ऐसे ही कर रहे हैं आपके सर बिल्कुल ठीक है। मैं क्या करूंगा, पहले टोटल काम निकालूंगा, इन दोनों को एलसीएम लेके। एलसीएम कितना मिल जाएगा? बीस मिल जाएगा। कोई दिक्कत किसी बच्चे को नहीं है। अब मैं क्या करूंगा, इनकी कार्यक्षमता निकालूंगा, दो और बीस ही करना बीस। कोई दिक्कत तो नहीं किसी को भी यहाँ तक? आपको सर कुछ भी दिक्कत नहीं है अभी तो। अब मैं पूछूं, पूछा क्या है आपसे, आपको सर राम अकेला उस कार्य को कितने दिन में पूरा करेगा, ये मुझसे पूछा है। भाई जब ये तुमसे पूछा है, जब तुमसे पूछा राम अकेला उस कार्य को कितने दिन में पूरा करेगा, तो राम की कार्य क्षमता भी बताओ मुझे कितनी है। तुम कहोगे सर बिल्कुल बताते हैं। ये दो क्या है, दो। आप कहोगे सर ये दोनों राज और राम की कार्य क्षमता है, मतलब राज और राम का एक दिन का काम है दो। मैं पूछता हूं राज की कार्य क्षमता तो एक है, तो आपको सर जब राज की एक है, राज की एक है तो राम की भी एक होगी, क्योंकि दोनों की कितनी है, दो है। क्लियर? आपको सर बिल्कुल क्लियर है। अब क्या रह गया क्वेश्चन में, कुछ भी नहीं है। तो मुझे निकालना राम अकेला उस कार्य को कितने दिन में पूरा करेगा। कितना काम है, बीस। कार्य क्षमता कितनी है राम की, एक, तो एक से डिवाइड करूंगा कोई फर्क नहीं पड़ेगा, बीस हमारा करेक्ट आंसर आ जाएगा। ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर हो गया। बताओ किसी बच्चे को कोई दिक्कत हुई हो तो? कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, और प्यारे बच्चों हाँ एक बार और आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दिया करो, ठीक है। अगर कोशिश करना इस पर कम से कम हंड्रेड लाइक तो हो ही जाए, सौ लाइक कराने की पूरी कोशिश करना, जो अगली वीडियो में बनाऊँ तो उसमें थोड़ा और अच्छे से पढ़ा पाऊँ, ठीक है। क्योंकि जब हमें मोटिवेशन मिलता है, जब हमें मेहनत का फल मिलता है तो अच्छा लगता है पढ़ाते हुए भी। मान लो आप पढ़ा तो रहे हैं बहुत अच्छा, बट उसका कोई आपको फल नहीं मिल रहा तो आप समझ सकते हैं, ठीक। इस क्वेश्चन को देखेंगे, काफ़ी आसान क्वेश्चन है ये भी। क्या कहता है क्वेश्चन आपके भाई, क्या हुआ, अभी तक तो ए और बी चल रहा था, अब क्या हुआ तीसरा और आ गया सी। मन कि भाई तू भी आ जा, तू भी आ जाना, क्या दिक्कत है, तुम भी आओ यहाँ को सी भी। अब हो गए ए और बी और सी, एक कार्य को बारह चौबीस छत्तीस दिनों में पूरा कर सकते हैं, तदनुसार वे एक साथ मिलकर वह कार्य कितने दिनों में कर लेंगे। कुछ भी तो नहीं है भाई, सी आ गया तू भी आ भाई। ए कितने दिन में, बारह दिन में, और बी चौबीस दिन में, और सी छत्तीस दिन में। कोई दिक्कत नहीं है, बट हमारे पास थोड़ा स्पेस कम है तो अब ज़्यादा ए बी सी तक रहने दो बस, ज़्यादा आगे डी तक आ गया तो हमें दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। तो इसलिए इन सब मना कर दो कि भाई सी तक ही रहने दियो, अब मत आना फालतू, ठीक है। जब हमारे पास डिजिटल बोर्ड हो जाएगा तो हमारे पास क्या है, जेड तक आ जाना, फिर कोई दिक्कत नहीं रहेगी, ठीक है। यहाँ से अब हमारा काम क्या बन जाता है, आप कहोगे सर सबसे पहला काम है हमारा टोटल वर्क निकालना, टोटल काम निकालना। मैं कहूँगा कैसे निकालते हैं, आप कहोगे सर इनका एलसीएम लेकर, तो बारह चौबीस छत्तीस का एलसीएम कितना आ जाएगा, बताओ कितना आ जाएगा। आप कहोगे सर छत्तीस तो होगा नहीं क्योंकि चौबीस से नहीं कटेगा, ठीक है। तो छत्तीस का दुगना कर दो, छत्तीस दूनी बहत्तर, क्या बहत्तर अब तीनों से डिवाइड हो जाएगा? आपको सर बारह से भी डिवाइड है, चौबीस से भी और छत्तीस से भी, तो कोई दिक्कत नहीं है। कितना आ गया टोटल काम, सेवेंटी टू। अब ए की कार्य क्षमता सिक्स और बी की चौबीस से कितने बार कट जाएगा, बहत्तर, तीन बार, और सी की कितनी आ जाएगी आपको सर छत्तीस दूनी बहत्तर। तो अब हो तो गया क्वेश्चन। अब क्या बोला था आपसे, वे एक साथ मिलकर वह कार्य कितने दिन में कर लेंगे। भाई एक साथ मिलकर करेंगे तो हम करा तो रहे हैं एक साथ मिलकर, बताओ टोटल काम कितना था आपको सर बहत्तर। एक इनकी कार्य क्षमता बताओ, तीनों मिलकर कर रहे हैं तो छः और तीन नौ दो ग्यारह, जब ग्यारह से मैं इसको डिवाइड करूंगा तो ग्यारह छंग छियासठ, ठीक है, बच्चे कितने सिक्स, कितना हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। काफी आसान क्वेश्चन था, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अब यहाँ पर देखो घंटे में बात होने लगी। ए, बी तथा सी एक कार्य को क्रम से इतने इतने घंटे में समाप्त करते हैं। तो ए, बी और सी छः घंटे, चार घंटे और बारह घंटे। कोई दिक्कत नहीं अभी तक, बताओ कोई दिक्कत तो नहीं है आपको? सर अभी तक तो कुछ भी दिक्कत नहीं है, ठीक है। आगे क्या करना है आपको? सर आगे कुछ भी नहीं, बस इनका टोटल काम तो निकाल दो। मैं कहूँगा टोटल काम कैसे निकालते हैं, आप कहोगे सर इनका एलसीएम लेकर, एलसीएम कितना आ जाएगा इनका, आप कहोगे सर बारह ले लो, क्योंकि बारह छः से भी डिवाइड है, चार से भी, और बारह खुद से तो है ही, ठीक है। एलसीएम कितना आ गया, बारह आ गया। अब क्या निकालेंगे इनकी, आपको सर कार्य क्षमता, कार्य क्षमता निकालो, छः दूनी बारह, चार तिया बारह, बारह का ना बारह, क्लियर। तीनों मिलकर इस कार्य को कितने घंटे में समाप्त कर लेंगे, भाई कर दो ना, तीनों मिलकर ए बी और सी कितना काम टोटल बारह, इनकी क्षमता सिक्स दो, कितने घंटे में, दो घंटे में। कोई दिक्कत किसी बच्चे को नहीं होनी चाहिए, ठीक है। काफी आसान क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, इसको थोड़ा अच्छे से समझेंगे, ठीक है। इसमें थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ सकता है, कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, एक बार अच्छे से समझिए, ठीक है। क्या बोला इसने, ए तथा बी, ए तथा बी मिलकर, क्या इससे पहले हम दूसरा क्वेश्चन कर लें क्या, ठीक है, इससे पहले क्या दूसरा क्वेश्चन कर लें क्या, चलो इसको कर लेते हैं, थोड़ा समझना, ठीक। ए तथा बी मिलकर, ए तथा बी मिलकर, ए तथा बी मिलकर एक कार्य अठारह दिन में समाप्त कर सकते हैं, अठारह दिन में, ठीक है। जबकि बी तथा सी मिलकर इसे चौबीस दिन में, बी और सी मिलकर चौबीस दिन में, ठीक। सी तथा ए मिलकर छत्तीस दिन में समाप्त कर सकते हैं। तो ए बी सी तीनों मिलकर इस कार्य को कितने दिन में समाप्त कर सकेंगे? काफी आसान क्वेश्चन है, ठीक है। इससे पहले जो देखे थे हमने क्वेश्चन, वो ए अलग करता था, बी अलग, सी अलग, तो हम आसानी से कर लेते थे। यहाँ पे क्या है, पहले ए और बी मिलकर किसी कार्य को कितने अठारह दिन में, बी और सी चौबीस दिन में, सी और ए छत्तीस दिन में। तो इसने पूछा ए बी सी तीनों मिलकर इस कार्य को कितने दिन में समाप्त कर लेंगे।
करो। अब मुझे सबसे पहले बताओ अब करना क्या है। आप कहोगे सर सबसे पहले इसमें एलसीएम लेना है इनका, मतलब मुझे टोटल काम निकालना है। तो मैंने एलसीएम लिया, बता सकते हो आप कितना आ जाएगा, सेवेंटी टू एलसीएम इनका आने वाला है। ये कितना आ जाएगा एक दिन का काम, बताओ मुझको। आपको सर फोर, यहाँ पे थ्री और यहाँ पे टू। यहाँ तक बताओ किसी बच्चे को कोई दिक्कत तो नहीं है? आपको सर कोई भी दिक्कत नहीं है। अगर मैं आपसे पूछूं चार क्या है, ये फोर क्या है, तो आपको सर ये फोर है ए और बी की कार्यक्षमता, ठीक है, और थ्री क्या है, बी और सी की कार्यक्षमता, और ये क्या टू क्या है, ए और सी की या सी और ए की कार्यक्षमता। यहाँ तक बताओ कोई दिक्कत तो नहीं है, बस इसको अच्छे समझना है, ठीक है, क्योंकि इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना रहती है। अब मुझे ये बता दिए, मुझे क्या बताना है, ए बी सी तीनों मिलकर इस कार्य को कितने दिन में, कितने दिन में समाप्त करेंगे। तो मुझे क्या चाहिए, ए बी सी की तीनों की कार्यक्षमता चाहिए। अगर ए बी सी तीनों की मुझको कार्यक्षमता मिल जाएगी तो मैं टोटल काम को उससे डिवाइड कर दूंगा और मेरा आंसर मेरे सामने होगा। आपको सर बिल्कुल ठीक कह रहे हो, कैसे निकालें इसको? तो प्यारे बच्चों जब भी आपको ऐसा क्वेश्चन मिलेगा तो आपको क्या करना है, क्या करना है आपको इनको सबको जोड़ देना है। इनको जोड़ेंगे, इसको जोड़ेंगे, इसको जोड़ेंगे, ठीक है। तो यहाँ से ए यहाँ पर भी है, ए यहाँ पर है, तो टू ए हो जाएगा, ठीक है, जोड़ सकते हो, प्लस टू बी हो जाएगा, प्लस टू सी हो जाएगा। क्लियर? आपको सर बिल्कुल क्लियर है, क्योंकि इतना स्पेस नहीं है। मैं आपसे इसलिए कहता हूँ, आप सोचते पता नहीं सर क्यों कहते हैं, आपका ही इसमें फ़ायदा। आप जितना ज़्यादा शेयर करेंगे, जितना ज़्यादा आगे शेयर करेंगे वीडियो को, और ज़्यादा से ज़्यादा हमारे पास अगर डिजिटल बोर्ड एक बार आ गया ना, तो आप भी याद रखोगे कभी हमें मैथ्स से कितना डर लगता था, बट अब हमें मैथ्स ऐसा लगता है जैसे बिल्कुल हलवा हो, ठीक है। अब यहाँ पर बताओ कैसे समझा पाऊंगा, इसमें बहुत बातें होती हैं समझाने की, बट मुझे इतना शॉर्ट करना पड़ता है, कोशिश करता हूँ फिर भी। चलो आप समझिए, फिर भी अब समझो यहाँ पे, ठीक है। क्या करा है मैंने, इन सबको जोड़ दिया, ठीक है। तो यहाँ पर ए दो बार है क्योंकि एक यहाँ पर है, एक यहाँ पर, बी दो बार है, एक यहाँ पर है, एक यहाँ पर है, सी भी दो बार है, तो इसलिए क्या हुआ, two A plus two B plus two C हो गया, ठीक है। अब बराबर में क्या आएगा, इनकी कार्यक्षमता को जोड़ेंगे, चार और तीन सात दो नौ, चार तीन सात दो नौ, ठीक है। क्लियर आपको सर बिल्कुल क्लियर है, ठीक है। अब मैं क्या यहाँ से टू कॉमन ले सकता हूँ, आपको सर ले सकते हैं। अंदर क्या आएगा, A plus B plus C बराबर नाइन, ठीक है। और मुझे क्या चाहिए, आप कहोगे सर हमें चाहिए A plus B plus C तीनों की कार्य क्षमता। तो A plus B plus C equal कितना आ जाएगा, ये टू कहाँ चला जाएगा, नाइन के बटे में, क्योंकि मल्टीप्लाई वाली बात कहाँ जाती है, अगर बराबर से साइड लेके आते हैं तो डिवाइड में चली जाती है। तो कितना आएगा, नौ पॉइंट दो, नौ बटे दो। ए बी सी की कार्य क्षमता आपको मिल गई, कितनी मिल गई, नौ बटे दो।
तो अब मुझे क्या बताना है, ए बी सी तीनों मिलकर इस कार्य को, मतलब कितना कार्य है, बहत्तर कार्य है, इस कार्य को कितने दिन में समाप्त कर सकेंगे। तो आपको सर बिल्कुल बता देंगे। अब आप क्या करेंगे, हम टोटल काम को, कितना है टोटल काम, बहत्तर को किससे कर देंगे, इसकी कार्य क्षमता से डिवाइड कर देंगे ए बी सी की। तो नौ अपॉन दो से डिवाइड करेंगे, नौ बटे दो से, तो दो कहाँ चला जाएगा, बहत्तर के साथ, तो क्या हो जाएगा, बहत्तर multiply two upon nine, nine से काटेंगे नौ अट्ठे बहत्तर और आठ की मल्टीप्लाई दो सौ होगी, आठ दूनी सोलह। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है? आपको लग रहा होगा जैसे मैंने कितना बड़ा क्वेश्चन कर दिया, ये एक लाइन का क्वेश्चन होता है। एक बार प्रैक्टिस तो करिए, एक बार अच्छे समझिए तो सही, एक बार आप प्रैक्टिस कर लेंगे तो आप देखेंगे आप इन क्वेश्चन को एक एक लाइन में कर रहे होंगे। ठीक है, ये सारी बात लिखनी नहीं होती है, आंखों आंखों में सारी बातें आ जाती हैं, कितना आने वाला और डिवाइड करके क्या आएगा। ठीक है, एक बार मुझे आगे ले जाकर देखिए, फिर आपको रिजल्ट आपके सामने मिलने वाला है। क्लियर? आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगर नहीं आए तो अगला क्वेश्चन आपके बिल्कुल समझ में आने वाला है। इस क्वेश्चन को देखेंगे, इसमें क्या बोला गया है, एक कार्य का एक बटे दो भाग पाँच दिन में समाप्त कर सकता है। करा था इस टाइप का क्वेश्चन, करा था या नहीं? आपको सर करा तो था, बट इसमें थोड़ा सा चेंज है। ठीक है, एक कार्य का एक बटे दो भाग पाँच दिन में समाप्त कर सकता है, बी उस कार्य का तीन बटे पाँच भाग नौ दिन में समाप्त कर सकता है, तथा सी इस कार्य का कितने दिन में, तो तीनों मिलकर इस कार्य को कितने दिन में समाप्त करेंगे। इसमें तो कुछ भी नहीं है क्वेश्चन में, ये तो पहला वाला ही क्वेश्चन है। अब पहले इसे ठीक से लिख लिया करो, एक बटे दो भाग है ना, कितने, पाँच दिन, क्रॉस मल्टीप्लाई करा दे करो, पाँच दूनी दस, तो एक भाग निकाल लिया करो, एक भाग की वैल्यू कितनी आ गई, दस दिन। तो अब मैं कहूँ एक कार्य को कितने दिन में, दस दिन में, ठीक है, एक कार्य को कितने दिन में, दस दिन में। अब मेरा क्या आ गया, दस दिन आ गया। क्लियर? मैं डायरेक्ट यहाँ क्या लिखूंगा, इस तरीके लिखूंगा, एक किसी कार्य को दस दिन में, ठीक। अब यहाँ से देखेंगे बी इस कार्य का तीन बटे पाँच भाग नौ दिन में, बी इस कार्य का तीन बटे पाँच भाग कितने दिन में, नौ दिन में, ठीक है। मुझे एक की वैल्यू निकालनी है, एक भाग की, ठीक है। तो एक भाग की जब मैं वैल्यू निकालूंगा तो ये तीन बटे पाँच उधर पहुंचेगा, नौ मल्टीप्लाई इधर जाएगा तो ये इधर उल्टा हो जाएगा जाके, पाँच बटे कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा, तो तीन तिया नौ और तीन पंजे पंद्रह, तो एक भाग की वैल्यू कितनी आ गई, पंद्रह आ गई। क्लियर समझ में आया या नहीं? नहीं आया तो एक बार और समझिए, तीन बटे पाँच भाग, ठीक है, कितने दिन, नौ दिन, डायरेक्ट ही कर दो या तो तीन तिया नौ, ठीक है। अब इधर कितना बचा, एक बटे पाँच इधर कितना हो गया तीन, क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे, पाँच तिया पंद्रह, तो एक भाग की वैल्यू कितनी आ गई पंद्रह दिन। क्लियर? आपका सर बिल्कुल क्लियर है। इसी प्रकार सी का निकाल सकते हैं या नहीं, दो चौक आठ, चार तिया बारह। क्लियर? आपको सर बिल्कुल क्लियर है। तो अब सुनिए, ए पाँच दूनी दस, किसी कार्य को दस दिन में, बी तीन तिया नौ और पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह, और सी दो चौक आठ और चार तिया बारह। तो इसने बोला तो तीनों मिलकर इस कार्य को कितने दिन में समाप्त करेंगे। तो भाई तीनों मिलकर करवाना है। सबसे पहला काम क्या होता है मेरा, एलसीएम लेना, टोटल काम निकालना। एलसीएम कितना आ जाएगा बताओ मुझको, दस पंद्रह बारह का एलसीएम आपको सर साठ आ जाएगा। ठीक, दस से कितनी बार कटेगा साठ, छः बार, तो एक ही कार्य क्षमता कितनी आ गई, छः आ गई। पंद्रह चौका साठ और बारह पंजे साठ, एक ही कार्य क्षमता छः, बी की चार, सी की पाँच। क्लियर? तो मुझे बताना है तीनों मिलकर ए प्लस बी सी, तीनों मिलकर इस कार्य को, किसको, साठ कार्य को, जब तीनों मिलकर कर रहे हैं बाबू तो इनकी तीनों की कार्य क्षमता जुड़ेगी, छः चार दस और पाँच पंद्रह, पंद्रह चौका साठ, चार दिन। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। काफ़ी आसान क्वेश्चन था, ठीक है, आप कर सकते थे इन सभी क्वेश्चन को। ठीक, आगे चलते हैं। यहाँ तक किसी बच्चे को कोई दिक्कत तो नहीं है। अगर कोई भी आपकी क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करना, ठीक है। और आपसे एक बार और कह रहा हूँ, अगर आपने टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया तो टेलीग्राम जरूर ज्वाइन करके रखना, ठीक है, क्योंकि वहाँ पर आपको पता है मैं हिंदी पढ़ा रहा हूँ तो हिंदी की पीडीएफ वहाँ पर मिलती रहती है और जो भी अपडेट होती है वहाँ पर देता रहता हूँ। क्लियर? तो आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन बिल्कुल उसी की तरह जो इससे पिछला वाला क्वेश्चन किया था, ठीक है। आप कर सकते हैं इस क्वेश्चन को, एक बार प्रैक्टिस किया करो, मेरे से कराने से पहले एक बार अपने आप से करके देखा करो क्या मैं कर पा रहा हूँ या नहीं कर पा रहा, ठीक है। इससे आपकी प्रैक्टिस बहुत अच्छी हो जाएगी और आपके अंदर मोटिवेशन आएगा, आत्मविश्वास आएगा आपके अंदर, ठीक। समझो इस क्वेश्चन को। ए तथा बी एक कार्य को दस दिन में कर सकते हैं। ए और बी कितने दिन में, दस दिन में कर सकते हैं। बी तथा सी वही कार्य बारह दिन में कर सकते हैं। बी और सी कितने दिन में? बारह दिन में कर सकते हैं। ए तथा सी उसे पंद्रह दिनों में कर सकते हैं। ए और सी कितने दिन में? पंद्रह दिन में कर सकते हैं। बताओ किसी बच्चे को यहाँ तक कोई दिक्कत तो नहीं है? यहाँ तक बता दो मुझे। आपको सर यहाँ तक तो कोई भी दिक्कत नहीं, सब क्वेश्चन मैं ऐसे ही कर रहे हैं। तो मुझे बताओ आगे क्या करेंगे? आपको सर आगे इसमें करेंगे, टोटल काम निकालेंगे इनका एलसीएम लेकर। इनका एलसीएम कितना आ जाएगा बाबू? आप कहोगे सर इनका एलसीएम आ जाएगा सिक्सटी, साठ इनका एलसीएम आ जाएगा। ठीक, कितना आ जाएगा? साठ। अब मैं आपसे पूछता हूँ ए और बी की कार्यक्षमता आपको सर सिक्स आ जाएगी, बी और सी की आपको सर फाइव आ जाएगी, और इसकी ए और सी की आपको सर फोर आ जाएगी। यहाँ तक तो मुझे लगता है कोई दिक्कत किसी बच्चे को नहीं होने वाली। ठीक है, मुझसे क्या पूछा है? तदनुसार ए अकेला वही कार्य कितने दिनों में कर पाएगा? भाई अब के ए अकेला पूछा है, अब के ए पूछा अकेला कितने दिनों में कर पाएगा। पहले क्या पूछा था? ए और ए बी सी तीनों मिलकर। ठीक है, तो ए अकेला भी पूछ ले भाई, हमसे कुछ भी पूछ ले, अब हम पढ़ाई कर रहे हैं मन से। ठीक है, अब तो हमसे कुछ भी पूछ ले तू, हम बताएंगे तुझे। इसने मुझे ए अकेला, तो सबसे पहले मुझे ये पता होना चाहिए ए अकेला कैसे निकालूंगा मैं। आपको सर टोटल काम जो है उसको मैं ए, ए से पूछा तो ए की कार्यक्षमता डिवाइड कर दूंगा, मेरा आंसर आ जाएगा। आपको सर बिल्कुल ऐसे ही करता हूँ, तो ऐसे ही करो आप। सबसे पहले आपको ये प्रैक्टिस हो जानी चाहिए, जब मैं इन सबको जोड़ रहा हूँगा, जब मैं इन सबको जोड़ूंगा तो कितना आएगा। अभी करा था टू, कॉमन ले लेता हूँ पहले ही, A plus B plus C, ठीक है, क्योंकि two A plus two B plus two C आएगा, तो पहले ही मैंने टू कॉमन ले लिया। और मैं क्या करता हूँ, इनकी कार्यक्षमता को जोड़ देता हूँ। कितनी हो गई, कितनी हो गई इनकी कार्यक्षमता बताओ आपको सर छः और पाँच ग्यारह चार पंद्रह, ठीक। A plus B plus C कितना आ जाएगा आपको सर पंद्रह बटे दो। यहाँ तक अगर मुझसे ये पूछा होता ना ए और ए बी सी तीनों मिलकर कितने में करेंगे, तो मैं क्या करता डायरेक्ट साठ को डिवाइड कर देता पंद्रह बटे दो से। बट इसने मुझसे क्या पूछा, ए अकेला वही कार्य कितने दिनों में कर सकेगा। तो कुछ भी नहीं है, अब मुझे क्या पता करना, ए की कार्य क्षमता मुझे पता करनी है। तो मुझे क्या है, बी और सी को मुझे हटाना पड़ेगा, बी और सी को भगाना पड़ेगा मुझे, ठीक है। और बी और सी को मैं कैसे भगाऊंगा बाबू, बी और सी को ऐसे भगाऊंगा, डायरेक्ट समझियो, मुझे ए की निकालनी है, ठीक है। तो बी और सी को मुझे भगाना है, मतलब माइनस करना है। बी और सी को माइनस करूंगा किस में से, पंद्रह बटे दो में से, ठीक है। पंद्रह बटे दो में से बी और सी को माइनस करूंगा, मतलब बी और सी की कार्यक्षमता को माइनस करूंगा। तो बी और सी की कार्यक्षमता कितनी है बाबू, आपको सर बी और सी की कार्यक्षमता पाँच, ठीक है। तो मैं पंद्रह बटे दो में से क्या करूंगा, ए की कार्यक्षमता मुझे निकालनी है, तो पंद्रह बटे दो में से क्या करूंगा मैं, बी और सी की कार्यक्षमता माइनस कर दूंगा, फाइव माइनस कर दिया। यहाँ से इतना सोल्व तो आप कर सकते हैं, तो ये एक ही कार्यक्षमता निकल आएगी। पंद्रह क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, पंद्रह माइनस के दस और एलसीएम कितना है टू, पाँच बटे दो आ जाएगी। ठीक है, इतना आपको आना चाहिए, इतने बच्चे भी मत बनो आप, इतना स्पेस नहीं है, इतना तो समझने की कोशिश करो। ठीक है, कितनी आ गई, पाँच बटे दो आ गई। अब मुझे क्या निकालना था, अब मेरे पास एक ही कार्यक्षमता आ चुकी है, अब मैं बता दूंगा। अब क्या मुझे बताना है, क्या लिखेंगे, टोटल काम किससे डिवाइड कर देंगे, ए बताना था, ए अकेला वही कार्य है, तो ए की कार्यक्षमता कितनी, पाँच बटे दो, दो कहाँ गया ऊपर, ठीक है, तो साठ गुणा दो हो जाएगा, ठीक, स्पेस नहीं है इतना, साठ गुणा दो हो जाएगा, और नीचे कितना पाँच, पाँच से काटूंगा इसको कितनी बार, बारह बार, बारह दूनी चौबीस, कहाँ है ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। कितना हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। बताओ तुम्हें ऐसा लग रहा होगा जैसे सर ने कितना बड़ा क्वेश्चन कर दिया, जबकि एक लाइन से ज़्यादा के क्वेश्चन नहीं होते। ठीक है, एक लाइन से ज़्यादा के क्वेश्चन नहीं होते ये। एक बार प्रैक्टिस करिए, फिर अपनी बुक से प्रैक्टिस करने की कोशिश करिए। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, ये भी बिल्कुल ऐसा ही क्वेश्चन है, इसमें कुछ भी नहीं है। ये क्या यार, ए और बी थे पहले, अब पी और क्यू आ गए। अरे भाई क्या नाम चेंज करते रहते हो यार तुम, कुछ भी कोई भी नाम ले आओ। जब हमने एक बार कर दिया क्वेश्चन तो कर दिया मतलब। भाई तुम भी आओ पी और क्यू, पी तथा क्यू द्वारा एक कार्य बारह दिनों में पूरा कर लिया जाता है। तो भाई पी और क्यू कितने दिनों में, बारह दिनों में। क्यू तथा आर, क्यू और आर पंद्रह दिनों में, आर और पी बीस दिनों में। तो मुझसे क्या पूछा है, पी उसे अकेला पी उसे कितने दिनों में पूरा कर सकता है। तो सबसे पहले आपको क्या पता होना चाहिए, आप कहोगे सर सबसे पहले मुझे मुझसे क्या पूछा गया, पी अकेला पूछा गया है, तो टोटल काम को मैं पी की कार्यक्षमता से डिवाइड कर दूंगा, मेरा आंसर आ जाएगा। तो बस काम खत्म। सबसे पहले टोटल काम कितना है, आप कहोगे सर टोटल काम है साठ। कितना, साठ काम है टोटल। बारह पंजे साठ, पंद्रह चौका साठ और बीस तिया साठ। ठीक है, यहाँ तो कोई दिक्कत किसी बच्चे को नहीं है, यहाँ तक तो कर सकते हो। पी और क्यू की कार्यक्षमता पूछूं पाँच, क्यू और आर की पूछूं चार, आर और पी की पूछूं तीन, खत्म। अब इससे आगे क्या करना होता है, आपको सर इन सबको जोड़ना होता है। इनको सबको जोड़ेंगे तो कितना आएगा, two P plus two Q plus two R आएगा। तो मैं टू पहले ही कॉमन ले लेता हूँ, अंदर बचेगा पी क्यू आर।
और यहाँ से इनकी कार्य क्षमता को जोड़ूंगा, पाँच चार नौ और तीन बारह, ठीक है। टू से इसको डिवाइड कर दूंगा, टू सिक्स से twelve. P plus Q plus R कितना आ गया, सिक्स आ गया। मुझे किसकी कार्यक्षमता पता करनी है, मुझे बतानी है पी की। पी की कार्यक्षमता पता करनी है तो मैं क्या करूँगा, क्यू और आर को माइनस कर दूंगा। क्यू और आर कितना है, क्यू और आर की क्षमता कितनी थी आपको सर चार, तो चार को इसमें से माइनस कर दूंगा, पी की कार्यक्षमता मेरी निकल आएगी। छः में से किसको माइनस करूंगा, चार को माइनस करूंगा, तो पी की कार्यक्षमता कितनी आ गई मेरी, दो आ गई, ठीक है। पी की कार्यक्षमता कितनी आ गई, दो आ गई। अब कुछ भी दिक्कत नहीं है, क्वेश्चन खत्म। अब क्या निकाल दूंगा मैं, पी उसे कितने दिन में कर सकता है, कितना काम था साठ, कार्य क्षमता कितनी है दो, कितनी बार, तीस बार। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। किसी बच्चे को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, काफ़ी आसान क्वेश्चन था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, ये भी काफ़ी आसान क्वेश्चन है। ए और बी आठ दिन में, बी और सी इतने दिन में, सी और ए इतने दिन में, सी अकेले से कितने दिन में, कितने दिन में समाप्त करेगा। प्यारे बच्चों इसको आप अपने आप से करके देखना, ठीक है, कर लोगे आप बहुत आसानी से। और इसका आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में आपको बताना है, ठीक है, बता दोगे मुझे पूरी उम्मीद है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, ठीक है, इस क्वेश्चन को देखेंगे। चलो इसको मैं करा देता हूँ इसमें, क्योंकि थोड़ा चेंज भूल लिया इसमें, ए और बी मिलकर उसे कितने दिन में समाप्त करेंगे, तो इसको मैं करा देता हूँ। सबसे पहले मुझे क्या बोला गया है, बी और सी, बी और सी एक काम को बारह दिन में पूरा कर सकते हैं। बी और सी बारह दिनों में, सी और ए, सी और ए आठ दिन में, और तीनों मिलकर उसे छह दिन में, तीनों मतलब ए बी सी, तीनों मिलकर कितने दिन में, छह दिन में। बताओ मुझे यहाँ तक जो क्वेश्चन में बोला था अभी वही बात लिखी है नहीं? आपको सर अभी तक तो वही बात लिखी है, ठीक है। और क्वेश्चन कराने से पहले पहले ही आपको बता देता हूँ कितने का टारगेट है, हंड्रेड लाइक का टारगेट है, ठीक है। ये आपको पूरा कराना ही है, क्योंकि जब भी नेक्स्ट वीडियो डालूंगा मैं फिर देख लेना, अगर नहीं कराया तो आप कहीं भी शेयर करना क्या कुछ भी करना, हंड्रेड लाइक आपको कराने हैं इस वीडियो पर, ठीक है। तो आप समझ लीजिए इसको क्या करना है, यहाँ तक ख़त्म। सबसे पहला काम आप क्या करना है, आप कहोगे सर सबसे पहले हम टोटल काम निकालेंगे। टोटल काम कितना हो जाएगा बाबू, आप कहोगे सर बारह आठ और छः का एलसीएम कितना मिल जाएगा, आपको सर चौबीस मिल जाएगा, ट्वेंटी फोर।
कितनी आ गई कार्य क्षमता बी और सी की? आपको सर टू, इसकी आपको सर थ्री और इसकी आपको सर फोर। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है किसी बच्चे को भी। अब मुझे क्या बताना है ये आपको पता होना चाहिए, इससे आगे की रणनीति मुझे बताना है ए और बी मिलकर उसे कितने दिन में पूरा कर सकते हैं। प्यारे बच्चों ए और बी मिलकर तो मतलब ए और बी की कार्यक्षमता मुझे पता होनी चाहिए। जो ए और बी की कार्यक्षमता आएगी उससे डिवाइड कर दूंगा ट्वेंटी फोर को, आंसर मेरे सामने, आपको सर बिल्कुल ठीक है। तो अब समझिए इसको, अब मैं ए और बी की कार्यक्षमता निकालूंगा कैसे, ठीक है। अब तुम यहाँ पर देखो A B C, A B C इन तीनों की कार्यक्षमता कितनी है आपको सर फोर है, फोर है ना, फोर है आपको सर बिल्कुल। और बी सी की कितनी, बी और सी दोनों की आपको सर टू है। अगर मैं आपसे कहूँ बी और सी की कितनी है, बी और सी की टू है, बी और सी की कितनी है, टू है। और ए बी सी तीनों की मिलकर कितनी है, फोर है। तो ए की कितनी रही होगी आपको सर, ए की रही होगी कितनी, टू रही होगी या नहीं आपको सर बिल्कुल ठीक है, कोई भी दिक्कत नहीं है इसमें। तो ए की तो मुझे पता चल गई कार्यक्षमता, अब बी की और पता चल जाए बस, अब बी की और पता चल जाए, ठीक है। या फिर और आसान हो सकता था ये, ये और ज़्यादा आसान हो सकता था, ठीक है। पता तो ऐसे भी कर सकते हैं हम, बट और ज़्यादा आसान ये हो सकता था। आपको सर कैसे, क्योंकि हम अगर ए और सी की डायरेक्ट रख देते तो और ज़्यादा आसान हो जाता ये, ठीक है। ए और सी की आपको सर कैसे एक बार और समझ लीजिए प्लीज़, ठीक है। करने को ऐसे भी करा दूंगा मैं, बट आपको कंफ्यूज नहीं होना चाहिए, बस आप बिल्कुल कंफ्यूज ना हो। मैं चाहता हूँ आपको बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना चाहिए, वरना मैं यहाँ से भी करा सकता हूँ, ठीक है। ए की पता चलेगी दो, अब मैं यहाँ से सी की भी निकाल सकता हूँ, यहाँ से सी की निकल जाएगी या नहीं आपको सर। सी और ए की दोनों कितनी है, तीन है। सी और ए दोनों कितनी है, तीन है। ए की कितनी है, दो है, तो सी की कितनी होगी, एक होगी। सी की कितनी होगी, एक होगी। सी की कितनी होगी, एक होगी। और बी और सी दोनों की कितनी है, दो है, तो बी की भी कितनी होगी, एक होगी। आया ना कुछ समझ में, एक बार दिमाग लगाना आ जाएगा, एक तरीके से और करा दूंगा अभी, ठीक है, थोड़ा पेशेंस रखिए। तो बी की कितनी आ गई, एक, और ए की कितनी आ गई, दो। तो अब ए और बी कुछ भी पूछ लेता अब तो मुझसे, अब तो मुझसे कुछ भी पूछ लेता, हर किसी कार्यक्षमता मेरे पास थी। ए और बी को बताना है कार्यक्षमता कितनी आ गई इनकी, तीन आ गई। तो कितना काम है टोटल, चौबीस, तीन से डिवाइड करूंगा आठ बार चले जाएगा, आंसर हमारा कितना आएगा, आठ दिन। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक और समझ लीजिए, ठीक है। बी और सी एक काम को बारह दिन में पूरा कर सकते हैं। सबसे पहले काम बी और सी बारह दिन में, सी और ए आठ दिन में, तीनों मिलकर छः दिन में, ठीक है। यहाँ से आगे का आपको पता है टोटल काम, कुल काम निकालना होता है एलसीएम। चौबीस मिला था, बारह दूनी चौबीस, आठ तिया चौबीस और छः चौक चौबीस, ठीक है। यहाँ तक करा था। फिर मैंने देखा मुझको निकालना ए और बी मिलकर, ए और बी मिलकर निकालना है, तो मुझे ए की भी और बी दोनों की कार्यक्षमता पता होना चाहिए, ठीक है। तो मैं यहाँ से देखा सी और ए, ए और सी की मुझे पता है कार्यक्षमता, ठीक है। जैसा भी कर रहा था ऐसे भी कर सकते हैं, ऐसे भी कर सकते हैं, मतलब दिमाग लगाया करो अपना, अपना भी कुछ दिमाग लगाया करो, सर ऐसे भी निकाल सकते थे क्या, ठीक है। ए और सी, ए और सी की दोनों की कार्यक्षमता मिलके कितनी है आपको सर थ्री, ठीक है। और इन तीनों की कितनी है, ए बी सी तीनों की कितनी है, फोर है, तो बी की कितनी होगी आपको सर एक होगी। ए और सी की कितनी तीन और बी की कितनी है एक, तो तीनों की मिलकर कितनी होगी चार हो गई। बी की मेरे पास आ गई आपको सर बिल्कुल आ गई बी की, ठीक है। बी की आ गई या नहीं बताओ मुझको, आपको सर आ तो गई। तो अब मुझे बताओ निकाल के, अब मुझे ये बताओ प्यारे बच्चों, अब मुझे किसकी निकालनी है, बी की तो मेरे पास आ गई, कितनी आ गई, एक आ गई। अब मुझे ए की और बता दो, क्योंकि दोनों की पता होनी चाहिए ना, ए और बी मिलकर उसे कितने में करेंगे। आपको सर बिल्कुल बिल्कुल बताते हैं अभी। अब यहाँ से किसकी है आपके पास, बी की है, यहाँ से आप सी की भी निकाल सकते हैं, आपको सर बिल्कुल निकाल सकते हैं। बी की कितनी है एक, और दोनों की कितनी है दो है, तो सी की भी एक होगी। क्लियर आपको सर बिल्कुल क्लियर है। तो सी की आपको पता चल गई। अब आप यहाँ से, यहाँ से अब आप सी और ए की दोनों की कितनी है तीन है, तो सी की आप निकाल चुके हैं कितनी है एक है, तो ए की कितनी होगी, क्योंकि सी और ए दोनों की कितनी है तीन है, सी की एक है दो, ए की कितनी होगी दो होगी, ठीक है। तो अब मुझे ए और बी मिलके बताना था, तो टोटल काम बता सकते हैं कितना काम है ट्वेंटी फोर। ए और बी दोनों से मिलके बताना है, दोनों की कार्यक्षमता कितनी होगी तीन हो गई, तीन अट्ठे चौबीस, आठ दिन, ठीक है। तो दिमाग लगाया करो ज़्यादा से ज़्यादा, जितना दिमाग का इस्तेमाल करोगे ना, जितना दिमाग का तुम यूज करोगे उतनी तुम्हारी दिमाग की क्षमता भी बढ़ेगी क्वेश्चन करने की, और नए नए आइडिया तुम्हारे दिमाग में आते रहेंगे कि सर इस तरीके से कर सकते थे, इस तरीके से भी कर सकते थे, और कैलकुलेशन तुम्हारी तेज़ होगी, जल्दी जल्दी करने की कोशिश किया करो, क्योंकि आपको पता है टाइम बहुत कम मिलता है, टाइम मैनेज करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, ठीक है। तो प्यारे बच्चों बहुत कोशिश की है मैंने अच्छे समझाने की, अगर फिर भी किसी बच्चे के समझ में नहीं आया है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर, करिए, मैं पूरी कोशिश करूंगा नेक्स्ट वीडियो में आपको बहुत अच्छे से समझा पाऊँ, ठीक है। तो बस एक ही रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करना, और कितने लाइक, हंड्रेड लाइक तो कम से कम प्यारे बच्चों करा ही देना, ठीक है। और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की कोशिश करना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।